Hello everyone, welcome to Professional Academy और मैं हूं Aditya Srivastava. डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Mbbs in nepal के बारे में। नेपाल में कई अपडेट्स आए हैं, उसके बारे में बात करेंगे। फर्स्ट डिस्कस कर रहे हैं उसकी डेट के बारे में। एमईसी की जो डेट है फॉर्म भरने की, वो 24 तारीख शाम को 5 बजे तक, नहीं 24 जुलाई शाम को 5 बजे तक आप विदाउट late fees के साथ आप जो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके लिए आपको 5000 का वाउचर बनाना पड़ेगा, जो कि नेपाल में हिमालयन बैंक से करना होगा। और अगर आपके पास नेपाल के अकाउंट है तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो ये शाम को जो है, यानी 24 जुलाई शाम को 5 बजे तक आप विदाउट late fees के साथ, उसके बाद 30 जुलाई तक आप फॉर्म भर सकते हैं डबल फीस के साथ, यानी 10,000 आपका फीस लगेगा। एमईसी का वाउचर बनाना पड़ेगा या ऑनलाइन, और 30 जुलाई तक कर सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म भरने में या वाउचर बनाने में, तो आप नीचे नंबरों पे कॉल करें, हमारी कंपनी जो है वो कर देगी। Kathmandu में हमारा ऑफिस है, तो वहाँ से सारा काम आपका हो जाएगा। अब हम सेकंड चीज़ बात करते हैं Mbbs in nepal में इस बार स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज था। उसको लग रहा था कि इंडिया में हाई स्कोरिंग चली जाएगी तो नेपाल में क्या एडमिशन लेना सही है नहीं सही है। और नेपाल में भी इस बार क्या है कि स्टूडेंट काफ़ी पहुंच गया वहाँ पे, तो स्कोरिंग वहाँ भी जो है हाई जाने की उम्मीद थी। पर अभी जो जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, नेपाल पे जानते हैं पूरा फोकस रहता है हम लोगों का। नेपाल में अगर अभी भी आप एडमिशन चाहते हैं, अगर आपका 200 से कम का स्कोर है तब भी आपको एडमिशन मिल जाएगा। और अच्छे कॉलेज में कुछ सीट्स अभी रिमेनिंग है, जिन स्टूडेंट ने लेटर निकाल लिया पर टीटी नहीं किया, यानी बैलेंस नहीं जमा किया, तो वो सीट्स अभी भी खाली है, अभी भी आपको सीट्स मिल जाएगी। पहले फर्स्ट क्या करें, आप फॉर्म को भरें, फॉर्म जो है भरना जरूरी है। उसके बाद आप हमसे संपर्क करेंगे, आप हमें बोलेंगे तो कॉलेज का एडमिशन लेटर और आपकी सीट बुक हो जाएगी। अच्छे कॉलेज में मैं कहने का मतलब है, अभी आपको Kathmandu मेडिकल कॉलेज भी मिल जाएगा, नेपाल मेडिकल कॉलेज भी मिल जाएगा, लुम्बिनी भी है, देवदाहा भी है, चितवन भी, प्लस आपके कॉम्स, मणिपाल, सारे कॉलेजों में भी सीट अवेलेबल है और सीट आपको मिल जाएगी। तो अगर नेपाल में एडमिशन लेना चाहते हैं तुरंत नंबरों पे कॉल करें, लेट ना करें। और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो पहले इंडिया देख रहे हैं कि इंडिया में अगर मेरा एडमिशन हो जाएगा तो मैं इंडिया पहले ले लूंगा, उसके बाद नेपाल। मैं आपको बताना चाहूँगा इंडिया और नेपाल का सिलेबस बिल्कुल सेम है, उसमें कुछ भी ऊपर नहीं। साढ़े चार साल का आपको इंडिया में है, साढ़े चार साल को आपका नेपाल में है, एक साल इंटर्नशिप यहाँ पे है, एक साल इंटर्नशिप वहाँ पे है, सब कुछ सेम है। और नेपाल में इसीलिए इंडिया के बराबर या इंडिया से 5-7 लाख फीस कम है, बाकी दोनों चीज़ें इक्वल है। फीस भी इस बार की जो कॉलेज ने इंक्रीज की है तो मैक्सिमम यूपी की फीस की अगर बात करें और नेपाल की फीस की तो 5 से 7 लाख का ही डिफरेंट है। तो अगर आपको इंडिया में एडमिशन, अगर आपका 300 से कम स्कोर है तब आपको इंडिया में 60 से 65 लाख में एडमिशन होने की चांसेस बहुत कम है। यूपी में जहां तक उम्मीद है मुझे कि 270 प्लस का आपका मेरिट जाएगा। तो अगर आपका 250 से कम है तो बिल्कुल आप ना रुके, तुरंत नेपाल में एडमिशन ले लें। और अगर 250 से ऊपर है तो आप एक आध काउंसलिंग देख सकते हैं, पर उसके लिए भी नेपाल का फॉर्म और सीट बुक करके रखें।
रीज़न क्या, अगर आपका यूपी में होता है तो अगर आप हमें पहले से इन्फॉर्म कर देते हैं कि हाँ सर ऐसी ऐसी कंडीशंस है, तो हम वो कॉलेज को इन्फॉर्म कर देंगे। मान लीजिए आपका यूपी हो गया तो आपका कॉलेज से पैसा वहाँ पे रिटर्न हो जाता है। कॉलेज से रिटर्न होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस उसके लिए थोड़ा सा वाजिब आपका रीज़न होना चाहिए, क्या रीज़न है, किस लिए आप रिटर्न कर रहे हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आप अभी भी Mbbs in nepal में एडमिशन लेना चाहते हैं तो तुरंत जो है करें, और कॉलेज के जो पैकेज हैं, जो Latest अपडेटेड पैकेज है, उसके लिए नीचे नंबरों पे कॉल करें। एडमिशन का प्रोसीजर बिल्कुल आसान है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स हमें सेंड करेंगे, आपको जो है एक हम कॉलेज में डॉक्यूमेंट सेंड करें, एक से दो दिन में आपको एडमिशन लेटर मिल जाएगा। उसके बाद आप जो है बैलेंस कॉलेज अकाउंट में डालते हैं, आपका ये सीट बुक हो, बाकी का बैलेंस जो है काउंसलिंग के बाद आपको देना होगा। और जो उम्मीद है कि इस बार नेपाल में जो क्लासेस चलने का है, जैसे कि 17 अगस्त को एग्जाम है, जो विदाउट नीट जो यहाँ पे नीट क्वालिफाई नहीं है, एक सौ चौंसठ नंबर नहीं है, तो एग्जाम में बैठ रहे हैं, तो 17 अगस्त को एग्जाम में हो सकता है कि लास्ट अगस्त तक काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। और जो नीट के बेस पे उनकी भी सितंबर के फर्स्ट वीक तक उम्मीद है काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी, और क्लास जो है एक महीने बाद क्लास स्टार्ट हो जाती है। तो नेपाल से जुड़े कोई भी अपडेट्स एडमिशंस के लिए आप जो है तुरंत संपर्क करें। फॉर्म भरने के लिए जो है तुरंत करें। फॉर्म जो है अगर कल तक भर पाए, यानी 24 जुलाई तक विदाउट late fee भर पाए तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी के लिए आप नीचे नंबर पर कॉल करें। Thank you.